अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं shahi tukra बाज़ार से बेहतर, और जैसे हलवाई कैसे बनाते हैं वैसे ही हम बनाते हैं। चलिए आज shahi tukra. तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी shahi tukda यानी कि Indian Dessert बनाते हैं। चलिए, मैंने इस बार दो तरीके से सर्व किया है, मैं आपको दोनों तरीका बता देती हूँ। लेकिन सबसे पहले हम ले लेते हैं एक लीटर दूध। आप एक पतीली के अंदर पूरा डाल दीजिए और उसे फास्ट आंच पर सबसे पहले एक उबाल खिला लीजिए। जब उबाल आ जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो से मीडियम आंच के दरमियान और इसके अंदर डाल दीजिए सबसे पहले ज़ाफ़रान के धागे। उसके बाद आप यहाँ मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप शक्कर, एक बार चला लीजिए। आधा कप मिल्क पाउडर डाल दीजिए। मैंने यहाँ नेस्ले का मिल्क पाउडर लिया है, आप कोई भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। इसे भी मिक्स कर लीजिए और इसे स्लो से मीडियम आंच के दरमियान में तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक पकने दीजिए। आप इंटरवल्स पे इसे चलाते रहिएगा। थोड़ा सा मेरे पास मैंने दो तीन हरी इलायची को कूट के रखा था, तो उसके जो बिज्जे थे उसे कूट लिया था, उसको मैंने डाल दिया है। अब इसे पकने दीजिए, तो स्लो से मीडियम आंच के दरमियान में रहने दीजिए। अब यहाँ पर मैं ब्रेड ले लेती हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये तीन ब्रेड लिए हैं और यहाँ पर वो दूसरे वाले हैं पाँच। तो पहले तो कट्ठे सारों के इस तरीके से काट लीजिए चारों ओर। मैं प्रेफर करती हूँ क्योंकि कभी-कभी वो चूई हो जाते हैं। आप चाहें तो नहीं निकालना है कट्ठे तो मत निकालिएगा एजेस। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं एक को ले रही हूँ और इस तरीके से बीच में से ट्रायंगुलर शेप बना देती हूँ। अच्छा, अब आप देख सकते हैं उसको मैंने साइड पे रखे, उसको ऐसे ही रहने दूंगी, उसको पूरे पूरे रखने वाली हूँ। मैं दो टाइप के बना रही हूँ ना, तो मैंने पांच को मैंने ट्रायंगुलर शेप रखे हैं और आप मैं बताती हूँ, अ, तीन को एज it is रखे। तो आप देख सकते हैं क्यों रखे हैं, क्योंकि एक मैं नॉर्मल डिश में डाल रही हूँ और एक मैं ट्रायंगुलर वाली है वो ऐसी डिश में डाल रही हूँ। इसके लिए तो सबसे पहले आप डिश डिसाइड कर लीजिए और आपने डालना कैसे है उसके हिसाब से आप काटिएगा। मैं काट भी रही थी और साइड बाय साइड वहीं पर ही मैं खड़ी थी, तो मैं इसे चला भी रही थी, हाँ, ये दूध को, because नीचे लग ना जाए ना। और ये जो साइड पर आप देख रहे हैं मलाई आ रही है, उसे भी बार-बार, अ, ये जो हम अपनी चम्मच की मदद से इस तरीके से स्क्रेप करते जाएं और मलाई को दूध में डालते जाएं। उससे क्या होगा कि जल्दी गाढ़ा हो जाएगा हमारा ये दूध। चलिए अब इसे तकरीबन समझे ना, अ, बीस मिनट हो चुकी है, पंद्रह बीस मिनट हो चुकी है। चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसके ऊपर थोड़े से बादाम और पिस्ते बारीक कटे हुए डाल दीजिए। तो ये बन गई हमारी मलाई, इसे साइड पर रख दीजिए।
असली घी फ्राई पैन के अंदर डालिए, उसे फास्ट आंच पर गरम कर लीजिए। अच्छा गरम हो जाए तो ये ब्रेड के टुकड़े हैं, इन्हें डालकर लाइट गोल्डन ब्राउन कर लीजिए उलट पलट करते हुए फास्ट आंच पर। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से बैचेस में सारे फ्राई कर लीजिए, ज़्यादा डार्क गोल्डन मत कीजिएगा। अच्छा, मैंने यहाँ असली घी का इस्तेमाल किया है, आप डालडा इस्तेमाल मत कीजिएगा। और दूसरी बात, अगर आपको असली घी नहीं डालना है इतना, तो आप थोड़ा तेल और थोड़ा असली घी डाल सकते हैं, लेकिन बेस्ट रिजल्ट असली घी में ही आएगा। चलिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो गए, इन्हें साइड पर रख दीजिए। अब एक पतीले के अंदर आधा कप शक्कर और आधा कप पानी डाल दीजिए। दो हरी इलायची को ऐसा खोलकर तोड़कर डाल दीजिए। थोड़े से ज़ाफ़रान के कतरे यानी कि धागे डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसे पहले चला लीजिए। हल्का सा लो से मीडियम आंच पर रखिए। थोड़ा सा मैंने है ना रोज़ वाटर डाला है, ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। बार बार चलाते रहिए और बस हमें तब तक पकाना है लो से मीडियम आंच पर, समझिए ना दो से तीन मिनट तक। ये ऐसा कोई दो तार तीन तार ऐसी कोई की ज़रूरत नहीं है, या ये मेल्ट हो जाए बस दो तीन मिनट तक ही इसे पकाना है और बस चूल्हे को कर दीजिए आप इसका बंद। तो ये जो हमें चाशनी मिली है, एक एक करके हमारे ये डालते जाएं ब्रेड के टुकड़े और एक साइड तीन चार सेकंड रखें, पलट दीजिए, दूसरा साइड भी तीन चार सेकंड रखें, बस सेकंड ही रखना है पलटने के बाद भी। और तीन तीन सेकंड में इस तरीके से उलट पलट करते हुए उन्हें जो भी प्लेट में आप सर्व कर रहे हैं उनमें रखते जाएं डायरेक्टली। मैंने क्या किया, सारे पहले ट्रायंगुलर शेप के मैंने उसे चाशनी में डुबा डुबा के करके साइड पर रख दिया है प्लेट के ऊपर। और अब मैं ये जो स्क्वायर वाले हैं इन्हें कर कर एक प्लेट में साइड पर रख रही हूँ, क्योंकि मैं दो तरीके के बना रही हूँ। लेकिन आप कोई भी एक तरीके का यानी कि कोई भी एक शेप का बना रहे हैं तो एक शेप को डायरेक्टली आप इसमें उलट पलट करते हुए चाशनी में प्लेट पे रखते जाएं। अच्छा, अब आप चाहें तो मलाई को भी थोड़ी गर्म कर सकते हैं। हाँ, अब जो स्क्वायर वाला है उसे मैं स्क्वायर वाली डिश में लगा के रख देती हूँ। ये देखिए बढ़िया से मेरी जो मलाई कहिए rabri कहिए जो कहना है कहिए, ये तैयार है। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये पीसेस हैं इनके ऊपर डालते जाएं इस तरीके से। अच्छा, वो जो एक सिंगल रखी है मैं उसके ऊपर भी इस तरीके से डाल देती हूँ। उसके बाद थोड़े से आप चाहें तो बादाम पिस्ते डालते जाएं। अब मैं दूसरा चाशनी वाला ब्रेड लगा देती हूँ उसके ऊपर जो स्क्वायर डिश में है, और फिर से मलाई डाल देती हूँ, फिर से थोड़ा सा बादाम पिस्ते डाल देती हूँ, फिर से तीसरा वाला ब्रेड डाल के उसके ऊपर मलाई डाल के बादाम पिस्ते डाल दूँगी। और ये वाले जो ट्रायंगुलर वाले हैं इसमें भी डाल दीजिए, ये मलाई डालिए, ज़्यादा मज़ा आएगा, उसी का तो टेस्ट है, बहुत ही बढ़िया लगेगा। जैसे जैसे मलाई डालते जाएं थोड़ी सी बादाम पिस्ते भी खूब सारे बारीक कटे हुए डाल दें। अब ये टोटली आपके ऊपर है, आपने जितने डालना है उतना डालिए।
मैंने दो तरीके से बनाए हैं, आप चाहें तो एक तरीके से बनाएं या फिर मेरी तरह दोनों तरीके से बनाएं, दोनों ही तरीके अच्छे हैं। अच्छा, कुछ लोग गर्म खाते हैं, कुछ लोग ठंडा खाते हैं, तो वो आपके ऊपर है। आप इसे फ्रिज में रख के थोड़ा सा ठंडा करके फिर खाइए या फिर इसी समय गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी इंडियन स्वीट डिश shahi tukda. आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया बनी है और टेस्ट में भी बढ़िया है। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिए ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और हाँ, अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके से अच्छी रेसिपीज़ के लिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।